जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, सूर्यदेव इस समय मकर राशि में विराजमान हैं। ग्रहों की राशि परिवर्तन से सभी जातकों के जीवन पर विशेष प्रभाव पड़ता है और कुंडली में सूर्य के शुभ भाव में होने पर व्यक्ति को नौकरी, मान सम्मान और धन लाभ होता है। तो 14 अप्रैल 2022 को सूर्यदेव राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। ये मीन राशि में से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे और एक महीने तक यहीं रहेंगे। सूर्य का ये राशि परिवर्तन वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। सूर्य के मेष राशि में गोचर से वृश्चिक राशि के लोगों को कार्य क्षेत्र में अपार सफलता मिलेगी और अपार सफलता मिलते हुए आप निरंतर आगे बढ़ते जाएंगे। जो लोग इस समय अपनी नौकरी बदलना चाहते हैं उनके लिए ये समय काफ़ी अनुकूल है। जो लोग सरकारी नौकरी के लिए आवेदन करने के इच्छुक हैं उनके लिए भी ये समय बहुत ही उत्तम सिद्ध होगा। सूर्यदेव 14 अप्रैल की सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट पर मेष राशि में प्रवेश करेंगे। इस गोचर के दौरान वृश्चिक राशि वाले जातक अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सक्षम रहेंगे। आप सबसे चुनौतीपूर्ण कार्य के साथ कर्तव्यों को अच्छी तरह से निभा पाएंगे। पहले किए गए निवेश आपको वर्तमान में आर्थिक लाभ देंगे। आपको कुछ धन लाभ होने की संभावना भी है और आपके साथी का भाग्य भी आपके भाग्य में वृद्धि करेगा। रोग शोक आपसे दूर रहेंगे, लेकिन यहाँ थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। आपके शत्रु जो हैं वो सक्रिय रहेंगे। सूर्य के इस गोचर के दौरान आपको अपनी वाणी से लाभ मिलेगा। आपके द्वारा बोली गई कुछ बातें आपको भविष्य में लाभ दिला सकती हैं। आपकी मीठी वाणी आपके करियर को ऊंचाइयों तक लेकर जा सकती है। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।